उच्च शिक्षा राज्य मंत्री नीलिमा दूसरी बार कल्याणपुर सीट से चुनाव मैदान में हैं। वो छात्र राजनीति में भी हाथ आजमा चुकी हैं। विद्यार्थी परिषद, भाजपा युवा मोर्चा में होते हुए वो प्रदेश भाजपा के कई अहम पदों पर रही हैं। पार्टी और संगठन के साथ काम करने का उन्हें अच्छा खासा अनुभव है। हमारे संवाददाता ने नीलिमा से खास बातचीत की है, सुनिए।
इस वक्त हमारे साथ Neelima Katiyar जी मौजूद हैं, जो कल्याणपुर विधानसभा से बीजेपी की प्रत्याशी भी हैं और उत्तर प्रदेश सरकार में कैबिनेट मिनिस्टर भी हैं। हम Neelima Katiyar जी से बात करते हैं कि उन्होंने वोट डाला है और वोट डालने के बाद वो जनता को क्या संदेश देना चाहती हैं। Neelima Katiyar जी हमारे साथ हैं। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका Jantantra tv पे।
धन्यवाद।
मैम, आपने वोट डाला है, क्या मुद्दे रहेंगे इस बार आपको लगता है जनता के?
देखिए, पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर जिस प्रकार से डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र धरातल पर उतरा है, भ्रष्टाचार मुक्त पारदर्शी व्यवस्था और सबसे बड़ी बात जो सत्ता सरकार से वरीयता पर अपेक्षा होती है कि कानून का राज। आज उत्तर प्रदेश कानून का राज स्थापित करने में देश के अंदर एक मॉडल के रूप में उभर करके आया है। बीमारू और पिछड़ा राज्य आज उत्तर प्रदेश के अंदर, देश के अंदर एक वरीयता का राज बन करके निकल करके आया है। आज उत्तर प्रदेश माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में संभावनाओं का प्रदेश बन करके निकल करके आया है। तो ये तय बात है कि लोगों के मन में भारतीय जनता पार्टी बस चुकी है।
मैम, कहीं ना कहीं विपक्ष एक लगातार आरोप लगाता रहा है कि इस सरकार में जो है महंगाई और जो है बेरोजगारी रही है, तो इस पे आप क्या कहेंगी?
देखिए, जिस सरकार ने सदी की सबसे बड़ी वैश्विक त्रासदी में चार लाख छत्तीस हजार करोड़ के निवेश का इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया हो और तीन लाख करोड़ धरातल पर उतरे हों, उस सरकार के लिए वो लोग ऐसी बातें कर रहे हैं जिन्होंने युवाओं के सामर्थ्य योग्यता के साथ केवल छलावा और उन्हें कुंठा दी है।
लगातार विपक्ष, मैम, कल्याणपुर अगर विधानसभा की बात करें तो लगातार विपक्ष एक एक बात जनता से कहता रहा है कि Neelima Katiyar जी जो है जनता के बीच नहीं आती हैं, उन्होंने काम नहीं किया। इस पे आपने किस तरीके से जनता को संतुष्ट किया है कल्याणपुर में?
देखिए, कल्याणपुर विधानसभा में विशेष रूप से दो हज़ार सात सौ करोड़ की जो बजट की योजनाएं हैं वो धरातल पर उतरी हैं। एक बड़ा आंकड़ा जो जनहित लोकहित की योजनाएं हैं उनकी पात्रता और लाभार्थी का आज कल्याणपुर विधानसभा के अंदर है। कोविड काल में पूरी समर्पण और तत्परता के साथ वो जो आधा समय इस पाँच साल का बीता है कोरोना में, उसमें वो लोगों की सेवा करते हुए अट्ठारह घंटे उपलब्ध रहने के साथ बीता है। और मुद्दा विहीन विपक्ष है, जब कुछ नहीं बचता तब यही बचता है।
क्या लगता है मैम, कितने वोटों से इस बार जीत होने वाली है? एक लाख वोटों से।
देखिए देखिए जन विश्वास गहराया है, जन विश्वास गहराया है। दो हज़ार सत्रह के बाद जिस तरह से काम कल्याणपुर विधानसभा के अंदर हुए हैं और सही दिशा में विकास के काम हुए हैं, इसलिए विश्वास और गहराया है।
चलिए, तो ये थी हमारे साथ Neelima Katiyar जी, जो कल्याणपुर विधानसभा से बीजेपी की प्रत्याशी थी और इस समय प्रदेश सरकार में मंत्री पद पर तैनात है। कैमरामैन मोहम्मद सानू के साथ राहुल भदौरिया, Jantantra tv, कानपुर।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।